हे गाइस, देखो आज के डेट में गिरते बाज़ार में कौन से शेयर को खरीदना चाहिए। सबसे बड़ा क्वेश्चन तो ये होना चाहिए कि क्यों आज बाज़ार गिरेगा यहाँ। पहले अगर आप डाउ जो देखोगे तो लगभग ये क्या हुआ कि पहले तो काफ़ी अच्छा लगभग जो है वन परसेंट तक बाज़ार गिरा था खुलते बाज़ार में, ये वन परसेंट गिरावट थी। फिर वन परसेंट बाज़ार ऊपर भी चला गया, फिर लगभग वहाँ से फिर देखोगे टॉप टू बॉटम से तो लगभग दो परसेंट के आसपास बाज़ार गिरा और धीरे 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 सब रिकवर कर दिया। फाइनली अगर हम देखते हैं तो बाज़ार थोड़ा सा ऊपर जाके ही बंद हुआ है, मतलब वॉलेटिलिटी रहेगी। याद रखो वॉलेटिलिटी इस वजह से रहेगी Market में क्योंकि केवल कुछ दिनों के अंदर बाजार ने 1000 पॉइंट को छुआ है। यहाँ पर अगर आप देखोगे टॉप टू बॉटम की बात की जाती है तो 1065 पॉइंट जो कि लमसम सिक्स टू सेवन परसेंट के आसपास है, वो केवल बाजार ने दो से तीन दिनों के अंदर ही यहाँ पर जो है जंप दिखाया है। तो ये 1000 पॉइंट अगर आपने मिस कर दिया तो मैं आपको बोलूँगा पछताना तो पड़ेगा। और इतना ज़्यादा रैली देने के बाद बाजार थोड़ा सा और नमी होगा, नहीं तो देखो अब दो दिन से बाजार भाग रहा है, है कि नहीं? आज भी बाजार भागा, कल भी बाजार भागा, परसों में बाजार दौड़ रहा है, तो, तो सभी लोग बोलेंगे कि भाई बाजार तो भाग रहा है, मैं भी पैसा लगा दूं, मैं भी पैसा लगा दूं। तो इतना ईजी नहीं होता है चीज़ों को समझना। याद रखो रैली को पकड़ने के लिए ना आपको गिरावट में खरीदना पड़ेगा, तब जाके आपको पकड़ में आएगा बाजार। तो इसी हिसाब से अब जो है Market थोड़ा सा करेक्ट होकर लोगों को डराने वाला है और कुछ नहीं, और ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर कुछ नहीं होने वाला। और एस जी एक्स निफ्टी में आपको बोल दूँ थोड़ा कुछ पॉइंट डाउन है, जैसे 60 पॉइंट हो गया, 70 पॉइंट हो गया, तो हो सकता है निफ्टी में आपको जो है मान लीजिए कि 50 या 100 पॉइंट के आसपास जो है 50 टू 100 पॉइंट के आसपास आपको थोड़ी बहुत नमी देखने को मिल जाएगी और रेड कलर आपको देखने को मिल जाएगा। लेकिन याद रखिएगा कि रेड कलर हमेशा अपॉर्चुनिटी ही होता है हमारे लिए। अब आपको समझ में आ गया होगा कि क्यों बाज़ार गिरेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों ने रैली मिस कर दी है, तो बाज़ार अब थोड़ा गिरेगा और फिर लगभग अगली बार भागना शुरू करेगा। और कौन सा स्टॉक यहाँ पर गिर सकता है, तो टाटा मोटर जैसे स्टॉक्स यहाँ पर वीक बन सकते हैं, कमज़ोर बन सकते हैं। निफ्टी गिरेगा तो लगभग एक्सिस बैंक गिरेगा, वहाँ पर आईसीआईसीआई बैंक में गिरावट देखने को मिल सकती है। गिरते बाजार में हमें कैसे स्टॉक्स को खरीदना चाहिए, हिताची एनर्जी ए बी बी मैंने आपको बताया था, इसका नाम चेंज हो चुका है। Three thousand four hundred rupees के आसपास यहाँ पर आपको दिख रहा होगा। और ऊपर से ये स्टॉक्स देखते हैं तो थोड़ा बहुत करेक्ट हो चुका है, जो कि लगभग 12% के आसपास है। तो हिताची एनर्जी जितने लोगों ने भी आपने खरीद रखा है इसको होल्ड कीजिएगा, बिल्कुल होल्ड कीजिएगा। कोई नॉर्मल एक छोटा गिरावट है, बहुत बड़ा गिरावट तो है नहीं, चलेगा इतना तो मान लीजिए। देखो जो बड़े-बड़े कंपनी होते हैं, जो अच्छे कंपनी होते हैं लार्ज कैप वाले, उनमें भी 10-12% का गिरावट हो ही जाता है, 10-12 या 15-20% का भी हो जाता है। तो नॉर्मल गिरावट है, मतलब इस स्टॉक्स को गिरावट से कोई ज़्यादा नुकसान नहीं होने वाला। हाई वोल्टेज प्रोडक्ट बनाती है, बाहर की कंपनी है देखने में, वो ये कंपनी है बाहर की, और लगभग अगर आप देखोगे तो इसका Market कैप भी धीरे-धीरे आसमान छूता जा रहा है यहाँ पर। इसके बाद ये दूसरी company A B B, forty five thousand crore का Market कैप है, इलेक्ट्रिफिकेशन, यहाँ पर इंडस्ट्रियल ऑटोमेशन और लगभग मोशन के लिए कंपनी काम करती है यहाँ पर। तो ये भी बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत अच्छी कंपनी है। सेम दोनों जो कंपनी आपको देखने को मिलेगा सेम ग्रुप से जो है बिलोंग करती है। और ये स्टॉक्स भी काफ़ी अच्छा रिटर्न दिया है पिछले छः महीने में, तो देखो पंद्रह परसेंट का रिटर्न है। ये गिरावट नहीं होता तो इस गिरावट में देखो तो लगभग ट्वेंटी सिक्स परसेंट का रिटर्न है, जो कि अच्छा है। और एक साल में देखोगे तो लगभग फोर्टी सिक्स परसेंट का। हालांकि अच्छे अच्छे स्टॉक्स लगभग जो बड़े बड़े हैं वो ट्वेंटी परसेंट तक गिरे हुए हैं या तो फिर ट्वेंटी फाइव परसेंट तक गिरे हुए हैं। तो मुझे लगता है कि ये अच्छे स्टॉक्स हैं जो पूरी तरीके से इलेक्ट्रिफिकेशन के लिए काम करती है, एक पावर के लिए काम करता है, पावर के लिए बड़े बड़े इक्विपमेंट के लिए हाई वोल्टेज प्रोडक्ट बनाता है और दूसरे यहाँ पर लगभग जो है छोटे छोटे प्रोडक्ट में इंगेज है। तो ये दोनों कंपनी पे आप ध्यान रख सकते हो, बाय ऑन डिप कर सकते हो गिरते बाजार में कभी भी। ज़्यादा लेक्चर देने की कोशिश नहीं करूँगा ये दोनों स्टॉक्स पे, क्योंकि बहुत ऑलरेडी आपको पता होगा और कई बार इसके बारे में बता रखा हूँ आपको। गिरते बाजार में ये दोनों स्टॉक्स पे आप नज़र रख सकते हैं। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए तो अपना डीमेट अकाउंट एंजल में ओपन कर सकते हैं, जहां पर आपका डीमेट अकाउंट बिल्कुल फ्री में ओपन होता है, डिलीवरी चार्जेस भी फ्री है, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, मिनटों में जाके अपना डीमेट अकाउंट वगैरह ओपन कर सकते हैं बहुत ही आराम से।